डाउटनेंट पर किजिए अपने सारे गऊन्मेंट एक्जामस की तो हमें वो numbers find out करना है जो number 1000 से चोटे हूँ पर वो number multiple होने चाहिए 10 और 13 दौन के तो अगर कोई number जो 10 और 13 दौन से divisible है तो देखें वो number 1 ने 30 से भी divisible होगा because 10 और 13 कैसे number है 13 ने एक prime number है और 10 और 13 दौन को हम combinedly देखें तो ये co prime numbers कहलाएंगे co prime number co prime number because co prime number एसे number होते है जिनके पीछ में जो common factor है वो सिर्फ 1 हो तो देखें 10 और 13 में अगर हम यहां से common factor find out करें तो common factor क्या आएगा सिर्फ 1 तो अगर कोई number 10 और 13 दौन से divisible है तो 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 वो number 10 इंटू 13 तो 130 से भी divisible होगा तो basically हमें वो number find out करना है 260, 390, 520, 650, 780, 910 तो यह ऐसे total हमारे पस numbers है जो 1000 से चोटे हैं पर यह सभी number 130 से divisible है that means यह number 10 और 13 दौन से divisible है अभी कितने numbers हैं तो देखें 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो total 7 numbers है so the correct option is B option डाउट्रेंट पर कीजिए अपने सारे government exams की त्यारी सीखें न्यों tips and tricks और सफाया करें अपने सारे match doubts का डाउनलोड कीजिए डाउट्रेंट आप भी है फिर whatsapp कीजिए अपने doubts 8 400 400 400 पर